हेलो फ्रेंड्स, Excel की इस ट्यूटोरियल सीरीज में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने MS Excel के ceiling and floor formula, rand और रैंड बिटवीन फार्मूले को देखा था कि हम MS Excel में इन फार्मूले का उपयोग कैसे करते हैं। और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे MS Excel के लॉजिकल फंक्शन और लॉजिकल ऑपरेटर के बारे में कि ये MS Excel में क्या होते हैं और इनका यूज हम किस तरीके से करते हैं। तो चलिए जान लेते हैं सबसे पहले लॉजिकल फंक्शन के बारे में। लॉजिकल फंक्शन Excel में प्रयोग होने वाले अन्य फंक्शन में से एक ही होता है। जिस तरीके से हम पीछे फंक्शन पढ़ के आए हैं, जैसे हमारा फ्लोर फार्मूला हो गया, सम समीप फार्मूले हो गए, ये हमारे जिस तरीके से वर्क करते थे ठीक उसी तरीके से लॉजिकल फंक्शन वर्क करते हैं। बस लॉजिकल फंक्शन में ये अंतर होता है कि लॉजिकल फंक्शन में यूजर अपने अनुसार लॉजिक लगाएगा कि हमारा आंसर कैसा आना चाहिए, तब लॉजिकल फंक्शन वर्क करेगा। लॉजिकल फंक्शन में यूजर के द्वारा कम से कम दो कंडीशन जरूर होनी चाहिए। जो यूजर लॉजिक फंक्शन लगाता है उसमें यूजर को दो कंडीशन देनी होंगी कि हमको आंसर यहाँ पे क्या चाहिए, किसके बीच में तुलना करवाना है या हमें वहाँ से कोई नंबर निकालना है तो वो कैसा आएगा। तो ये होते हैं हमारे लॉजिकल फंक्शन। जब हम इसका प्रैक्टिकल देखेंगे तो आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे कि लॉजिकल फंक्शन क्या होते हैं। Excel में logical function if, and, or और नॉट होते हैं। इन फंक्शन का उपयोग हम आने वाले अगले वीडियो में जानेंगे। ये हमारे लॉजिकल फंक्शन हैं, जैसे AND फार AND फार्मूला हो गया हमारा, और फार्मूला हो गया, नॉट हो गया और यहाँ पे if formula हो गया। ये हमारे लॉजिकल फंक्शन होते हैं। इसको हम अगले आने वाले वीडियो में इन फंक्शन को देखेंगे। उससे पहले हम यहाँ पे जान लेते हैं कि हमारे लॉजिकल ऑपरेटर क्या होते हैं, क्योंकि जब हम Excel में लॉजिकल फंक्शन का उपयोग करते हैं तो उसी के साथ हमारे लॉजिकल ऑपरेटर लगते हैं। तो चलिए लॉजिकल ऑपरेटर क्या हैं। तो MS Excel में हमारे लॉजिकल ऑपरेटर छः प्रकार के होते हैं। यहाँ पे लॉजिकल ऑपरेटर के साइन बने हुए हैं और यहाँ पे साथ में उनका नाम भी मेंशन किया गया है। तो ये हमारा जो सिंबल दिखाई दे रहा है ये हमारा होता है ग्रेटर देन का। ये सिंबल जो है ये सिंबल हमारा लेस देन का होता है। ये हमारा इक्वल टू है। ये हमारा ग्रेटर देन और इक्वल टू का सिंबल बना हुआ है। अगर कहीं पर भी इस तरीके का सिंबल बना हो तो समझ जाइए हमारा ग्रेटर देन और इक्वल टू का सिंबल है। ये हमारा लेस देन और इक्वल टू का सिंबल है। अगर कहीं पर इस तरीके का सिंबल बना तो ये हमारा नॉट इक्वल टू यानी कि बराबर नहीं है। ये हमारे होते हैं लॉजिकल ऑपरेटर। Excel में टोटल छः प्रकार के लॉजिकल ऑपरेटर होते हैं और इनका यूज अलग-अलग होता है। यहाँ पे हमने एग्जाम्पल भी बना के रखा है ताकि आप लोगों को अच्छे से समझा पाएँ कि ये हमारे ऑपरेटर किस तरीके से वर्क करते हैं। तो यहाँ पे जैसे हमारा हिंदी में 45 मार्क हैं और इंग्लिश में 40 हैं, अलग-अलग यहाँ पे मार्क दिए गए हैं। जैसे हिंदी में 45 है, 50 है, 55 है और ठीक इसी तरीके से इंग्लिश में 55, 60, 70, 80 दिए हुए हैं।
अब यहाँ पर जब हम सबसे पहला ग्रेटर देन का जो ऑपरेटर है ये लगा के देखते हैं तो ये क्या होता है। यहाँ पर जैसे इक्वल लगाएंगे और हम इसका एड्रेस दे देंगे, क्योंकि जब हम Excel में कोई भी फंक्शन लगाते हैं तो इक्वल से ही शुरुआत करते हैं। तो हमने यहाँ पे जो हिंदी लिखा है, हिंदी का एड्रेस दिया, ग्रेटर देन लगाया और यहाँ पे हम लगाएंगे 40 का एड्रेस दे देंगे। अब यहाँ पे लॉजिक समझिएगा, जो हमने यहाँ पे इक्वल लगाया है, फिर एम एट यानी कि इस 45 का एड्रेस हमने दिया है, फिर यहाँ पे ग्रेटर देन का सिंबल लगाया। ग्रेटर देन का मतलब होता है बड़ा। अगर 45 40 से बड़ा है तो इसका जो आंसर आएगा, इसका आंसर हमारा ट्रू आएगा। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे हमने फार्मूला लगा लिया है और इंटर कर देंगे तो यहाँ पे ट्रू आया। ऐसा क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे लॉजिक लगा के रखा है। हमने सबसे पहले इक्वल लगाया, फिर हमने यहाँ पे 45 का एड्रेस दिया, फिर ग्रेटर देन लगाया और फिर हमने 40 का एड्रेस दिया। हमने यहाँ पे कंडीशन अप्लाई की, क्या 45 40 से बड़ा है? अगर 45 40 से बड़ा होगा तो इसका आंसर यहाँ पे ट्रू आएगा। अगर 45 40 से छोटा होगा तो यहाँ पे फॉल्स आएगा। यहाँ पे 40 लिखा है, यहाँ पे हम 50 कर लेते हैं, इंटर कर देंगे तो ये फॉल्स हो जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम अब हमारा फार्मूला जो है चेंज हो गया। हमने यहाँ पे 45 पूछा है, हमने 45 क्या इस 50 से बड़ा है? क्योंकि 50 से तो 45 बड़ा नहीं होता है, तो ये इसका आंसर जो फॉल्स आएगा। तो आप लोग समझ गए होंगे कि ग्रेटर देन का काम क्या होता है। ग्रेटर देन का मतलब होता है बड़ा। अगर हमें कोई बड़ी वैल्यू जाननी होती है तो हम वहाँ पे ग्रेटर देन का यूज करते हैं। जैसे हमने यहाँ पे जानने की कोशिश की कि हमारा जो 45 है, क्या 45 50 से बड़ा है? तो 50 से बड़ा नहीं था, यहाँ पे फॉल्स आ गया। अगर यहीं पे हम चाल-, 40 कर देते हैं तो इसका आंसर ट्रू आ जाएगा, क्योंकि अब जो 45 है ये 45 40 से बड़ा हो गया है। फिर यहाँ पे लेस देन का फार्मूला आता है। लेस देन क्या है? लेस देन की का, लेस देन का मतलब होता है छोटी संख्या। ये छोटा ऑपरेटर है, छोटे संख्याओं को बताएगा। तो यहाँ पे हम इक्वल लगाएंगे और 50 का एड्रेस दे देंगे। अब हम यहाँ पे जानना चाहते हैं कि जो 50 लिखा हुआ है, क्या 50 55 से छोटा है? हमको ऐसे तो पता चल रहा है कि यहाँ 50 पच-, 55 से छोटा है, लेकिन जब बहुत बड़ा डाटा होता है, हमको वहाँ पर जानना हो, तब हम इन फार्मूले का यूज करते हैं। 50 का एड्रेस दिया, अब यहाँ पे हम लेस देन का सिंबल लगा देंगे। लेस देन का सिंबल लगाया और इस 55 का एड्रेस दे दिया और यहाँ पे इंटर कर देंगे तो यहाँ पर जो हमारा आंसर आएगा ट्रू आएगा, क्योंकि जो 50 है 50 55 से छोटा है इसीलिए ट्रू आ रहा है। लेकिन हम 50 के जगह पे अगर 60 कर देते हैं तो फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि अब यहाँ पे जो फार्मूला हमारा हो गया है, अब फार्मूला यहाँ पे हो गया है क्या 60 55 से छोटा है, तो 60 तो 55 से छोटा नहीं होता, तो इसका जो आंसर आएगा, इसका आंसर हमारा आएगा फॉल्स। तो आप लोग ये भी समझ गए होंगे कि हमारा लेस देन फंक्शन किस तरीके से काम करता है। फिर यहाँ पे हमारा नेक्स्ट सिंबल आता है इक्वल टू, ये हमारा इक्वल टू का ऑपरेटर है। यहाँ पे इक्वल लगाएंगे और 55 का एड्रेस दे देंगे, फिर हम इक्वल टू लगाएंगे और 60 का एड्रेस दे देंगे। अब हम यहाँ पे जानना चाहते हैं कि जो 55 है क्या 60 के बराबर है, तो हमने पहले इक्वल लगाया, 55 का एड्रेस दिया, फिर इक्वल लगाया और 60 का एड्रेस दे दिया। इंटर कर देंगे, यहाँ पे फॉल्स आएगा, क्योंकि जो 55 है 55 60 के बराबर नहीं है, लेकिन जो 60 है 55 से बड़ा है, तो यहाँ पे फॉल्स आ रहा है। अगर यहीं पर अभी हम 55 के जगह पे 60 कर दें तो 60 यहाँ पर भी हो जाएगा और 60 यहाँ पे। अब दोनों संख्याएं बराबर हो गई, तो यहाँ पे ट्रू आ जाएगा। इक्वल का काम ही होता है बराबर। तो आप लोग यहाँ पे इक्वल टू ऑपरेटर भी समझ गए होंगे कि इक्वल टू ऑपरेटर क्या होता है। फिर इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट ऑपरेटर आता है, नेक्स्ट ऑपरेटर आता है ग्रेटर देन और इक्वल टू का। हम यहाँ पे जैसे जानना चाहते हैं, जो यहाँ पे 45 दिया है और 70 दिया है, कि 45 क्या 70 से बड़ा और 70 के बराबर है। अगर ऐसा होगा तो यहाँ पे आंसर इसका ट्रू आएगा, वैसे फॉल्स आएगा। तो यहाँ पे हम इक्वल लगाएंगे, इसका एड्रेस दे देंगे और यहाँ पे ग्रेटर देन और इक्वल टू लगाएंगे। हम इस 70 का एड्रेस देंगे, यहाँ पे इंटर कर देंगे, यहाँ पे फॉल्स आएगा। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे कंडीशन अप्लाई की कि 45 जो है, क्या 45 इस 70 से बड़ा है और इसके बराबर, तो ऐसा तो नहीं है ना, 45 70 से बड़ा है और ना इसके बराबर है, तो इसका फॉल्स आएगा। अगर यहाँ पे हम 70 रख देते हैं और इंटर कर देंगे तो ट्रू आ जाएगा, क्योंकि अब जो ये कंडीशन हो गई है हमारी, जो 70 है 70 70 से तो बड़ा नहीं है, लेकिन यहाँ पे हमने बराबर का सिंबल लगा के रखा है, तो इसलिए इसका आंसर ट्रू आ रहा है। अगर यहीं से हम अभी इक्वल हटा दें तो अगर हम यहीं से अभी इक्वल का जो सिंबल है इसको हटा दें फिर इंटर करेंगे तो फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पर कंडीशन अप्लाई की है कि जो क्या 70 है 70 से बड़ा है, 70 70 से तो नहीं बड़ा है लेकिन इसके बराबर है, तभी यहाँ पे फॉल्स आया, क्योंकि हमने यहाँ पे फॉल्स का सिंबल नहीं अप्लाई किया। जैसे ही हम ग्रेटर देन और इक्वल टू रखेंगे तो यहाँ पे इसका जो रिजल्ट हो जाएगा ट्रू आ जाएगा। 70 70 से तो नहीं बड़ा है लेकिन इसके बराबर है। अगर यहाँ पे 71 भी करेंगे तो ये फॉल्स हो, अगर यहाँ पर हमने 71 भी कर दिया तो ट्रू हो जाएगा, लेकिन 69 कर देंगे तो फॉल्स हो जाएगा कि 69 70 से छोटा भी है और इसके बराबर नहीं है। ठीक इसी तरीके से हमारा लेस देन और इक्वल टू काम करता है। जैसे यहाँ पे हमने इक्वल लगाया और हम 65 का एड्रेस दे देंगे कि 65 जो है कि 80 के बराबर है और 80 से छोटा है। अगर 65 80 के बराबर होगा और 80 से छोटा होगा तो इसका जो एड्रेस होगा, इसका जो आंसर होगा वो ट्रू आएगा।
साठ का एड्रेस दिया, लेस देन और इक्वल टू लगाया, इसका एड्रेस दे देंगे और यहाँ पे हमने इंटर कर दिया, इसका आंसर टू आ रहा है। क्योंकि जो लेस देन होता है, लेस देन छोटे नंबरों को बताता है। क्योंकि हमने यहाँ पे फार्मूले में ही कंडीशन अप्लाई की है, क्या पैंसठ अस्सी से छोटा है और बराबर है? हाँ, ये कंडीशन अप्लाई हो रही है, पैंसठ हमारा अस्सी से छोटा है और अस्सी के बराबर नहीं है लेकिन छोटा है। अगर ये बराबर भी हो जाएगा तो आंसर हमारा ट्रू आएगा, अगर ये अस्सी के ऊपर हो जाएगा तो आंसर फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि अब कंडीशन यहाँ पे गलत हो रही है। कंडीशन जो अब यहाँ पे अप्लाई हो रही है कि अब इक्यासी जो यहाँ पे है, इक्यासी अस्सी से छोटा और अस्सी के बराबर है, तो इसमें हमारी दोनों कंडीशन नहीं मिल रही है, ना अस्सी से छोटा है और ना अस्सी के बराबर है, इसलिए फॉल्स आ रहा है। अगर एक भी कंडीशन यहाँ पे मिल जाएगी, जैसे उन्यासी हो गया और इंटर कर देंगे तो ये आंसर हमारा ट्रू हो जाएगा। तो आप लोग समझ गए होंगे कि लॉजिकल फंक्शन क्या होते हैं और साथ में लॉजिकल ऑपरेटर क्या होते हैं और इनका यूज हम किस तरीके से करते हैं। इस वीडियो में हमने लॉजिकल फंक्शन और लॉजिकल फंक्शन के ऑपरेटर को समझा और इनका हमने यूज करना भी देखा कि इनका यूज किस तरीके से करते हैं। जब हम आगे पढ़ेंगे ये ऑप्शन जैसे एंड फंक्शन हो गया और, और नॉट और इफ, हम इसको अगले वीडियो में देखेंगे, तब आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे कि लॉजिकल फंक्शन किस तरीके से वर्क करते हैं। तो आप लोगों को हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगा और अगले वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। हम मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for this watching video.